अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी की लेटेस्ट और इम्पोर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा जो लोग सऊदी में अभी एंट्री करना चाहते हैं। अगर आप भी सऊदी में एंट्री करना चाहते हो, किसी भी कंट्री से हो, खासकर अगर आप इंडिया से हो, तो आपके लिए बहुत ही अच्छी अपडेट अभी दी गई है। अब आप बिना क्वारंटाइन के भी एंट्री कर सकते हो। इसके साथ जो अगली अपडेट दी गई है वो सऊदी में नागरिकता को लेकर है। अभी अगर आपको नागरिकता मिलेगी, आपको क्या-क्या रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे और इसके लिए क्या अपडेट दिया गया है सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से, आपको यह जानकारी होना चाहिए कि आप जो है अगर इन कैटेगरी में आते हो तो आपको किन रूल्स को फॉलो करना होगा। इसके साथ अगली अपडेट lockdown को लेकर है। अब यहाँ पर lockdown को लेकर एक नई अपडेट दी गई है जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना चाहिए। और भी रिलेटेड अपडेट है वो अपडेट भी इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, सऊदी की पहली अपडेट उन लोगों के लिए ज़रूरी है जो लोग अभी एंट्री करना चाहते हैं, क्योंकि प्रतिबंध के कारण काफ़ी लोग अभी तक प्रतीक्षा कर रहे थे। अभी उनके लिए एक बहुत ही अच्छी अपडेट दी गई है। अब यहाँ पर जो इंडिया की कोविशील्ड वैक्सीन है उसको भी मान्यता दे दिया गया है और इसकी मंजूरी दे दी गई है। इसका अर्थ यही है कि अगर आप भारतीय सऊदी का सफ़र करेंगे तो बिना क्वारंटाइन के सफ़र कर सकेंगे। और ये आदेश सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ india द्वारा निर्मित कोविशील्ड आठ अन्य अधिकृत टीकों की सूची में शामिल हो गया है। अब यहाँ पर कौन सी वैक्सीन है जिनको यहाँ पर प्रमाणित किया गया है, जिसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। सबसे नंबर एक पर आता है Pfizer, BioNTech, Comirnaty, Oxford, AstraZeneca, SK Bioscience और वैक्स जेवरिया, मॉडर्ना और स्पाइक वैक्स और जॉनसन एंड जॉनसन। तो ये जो वैक्सीन है इनको पूरी तरह से मान्यता दे दिया गया है। अब यहाँ पर मान्यता को लेकर जो अपडेट दी गई है उसमें आपका फ़ायदा क्या होगा, तो हम आपको बता दें कि अगर आप इंडिया से अपना सफ़र कर रहे हो और अगर आप चौदह दिन किसी दूसरी कंट्री में बिता चुके हो, उसके बाद सऊदी अरब में जब आप एंट्री करेंगे तो वहाँ पर आपको क्वारंटाइन नहीं होना होगा अगर आप वैक्सीन ले लेते हो दोनों तो। तो यहाँ पर बिना वैक्सीन के भी आप जो है अपने कार पर जा सकते हो, अपने कपिल अपने कंपनी के पास जा सकते हो। कुछ इस तरह से अपडेट के तहत बताया गया है। दोस्तों, आगे की अपडेट में हम आपको बताएंगे क्या रूल्स बनाए गए हैं अभी जो अजनबी हैं उनके नागरिकता को लेकर। तो यहाँ पर आपको जानकारी पूरी होना चाहिए, क्योंकि पूरी अगर आप वीडियो देखेंगे तो ही आपको पूरी की पूरी जानकारी मिलेगी। सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप सऊदी अरब के अंदर पैदा हुए हो और आपका जो माता है या पिता है एक विदेशी है तो ही आप सऊदी की नागरिकता ले सकते हो। आगे यहाँ पर यह बताया गया है कि जैसे ही आपकी उम्र हो जाए तो आप एक संस्थापक हो, मतलब जिस कैटेगरी में अभी अलाउ किया गया है उस कैटेगरी में आप काम करते पाए जाते हो तो आपका जो भी निवास है वो परिवर्तन कर दिया जाएगा, आप सऊदी के नागरिक बन जाओगे। आगे कहा गया है कि यहाँ पर जो अस्थायी निवास है उसका दर्जा आप तभी प्राप्त करोगे जब आपका आचरण सही होगा और आपराधिक कोई भी यहाँ पर आप गलती नहीं करोगे। मतलब अगर आप किसी भी गलती से निकल चुके हो तो वहाँ पर आपका जो कारावास है वो छः महीने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये भी आपको ज़रूरी है। इसके साथ उसकी बहुमत की आयु प्राप्त करने के बाद वर्ष के दौरान उसे सऊदी अरब की नागरिकता प्रदान करने के लिए आवेदन भी प्रस्तुत करना होगा। मतलब इसके लिए आपको एक आवेदन जरूर प्रस्तुत करना होगा कि हम इस लायक हैं और हमको नागरिकता अभी मिलनी चाहिए। दोस्तों आगे ये भी कहा गया है कि आपका पूरा का पूरा लगातार 10 वर्ष भी पूरा होना चाहिए सऊदी अरब के अंदर, ये भी जरूरी है। इसके साथ ये भी कहा गया है कि देश के लिए आवश्यक व्यवसाय में से एक होना चाहिए, मतलब जो कैटेगरी बताई गई है उसमें भी होना बेहद ज़रूरी है। इसके साथ ये कहा गया है कि जो भी आपको सऊदी अरब में अरबी होती है उसको आपको आना चाहिए, मतलब जो सऊदी में अरबी बोली जाती है वो पूरी की पूरी आना चाहिए। पढ़ना लिखना मतलब पूरी तरह से आपको भाषा आना चाहिए। दोस्तों आगे कहा गया है आंतरिक मंत्रालय और सऊदी अरब की तरफ से कि शादी वाली विदेशी महिला या सऊदी विदेशी की विधवा सऊदी अरब की राष्ट्रीयता प्रदान कर सकती है, इसके लिए वो भी अनुरोध प्रस्तुत कर सकती है। तो यहाँ पर ये भी जरूरी है। इसके साथ हम आपको बता दें कि अगर आप राष्ट्रीयता प्राप्त करने के बाद में कोई भी गलती करते हो, दो साल या एक साल इस तरह से कोई गलती करते हो तो आपके ऊपर भी नियम लागू होते हैं और आपको यहाँ पर काफ़ी बड़ा दंड दिया जा सकता है। दोस्तों आगे बताया गया है कि अगर आप दो गलती करते हो तो आपसे राष्ट्रीयता भी छीनी जा सकती है। सबसे पहले बताया गया है नंबर एक में कि आपको कानूनी कोई भी सज़ा नहीं होनी चाहिए। अगर यहाँ पर सज़ा होती है तो छः महीने के अंदर होती है और अगर यहाँ पर एक साल से ज़्यादा हो जाती है सज़ा आपके ऊपर सुनाई जाती है तो आपसे जो यहाँ पर एक तरह से राष्ट्रीयता है वो छीनी जा सकती है। इसके साथ ये कहा गया है कि अगर आप किसी केस में फंस जाते हो और एक ईमानदारी से काम नहीं करते हो, गलत तरीके से कार्य करते हो, अवैध तरीके से, और वहाँ पर आपको तीन साल या इससे ज़्यादा कुछ सज़ा होती है या तीन हज़ार कुछ रियाल का जुर्माना होता है या कुछ ऐसा होता है तो भी आपसे आपकी राष्ट्रीयता छीनी जा सकती है। बाकी यहाँ पर नियम के कुछ अपडेट जल्द आएंगे, हम आपको अपडेट करते रहेंगे, लेकिन कुछ और बाकी जो अपडेट हैं वो हम आपको बताएंगे। दोस्तों अगली अपडेट सऊदी में जो अभी प्रवासी हैं उनके प्रवेश करने को लेकर है, क्योंकि अभी यहाँ पर सऊदी के भूगोल के प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अल रवादी की तरफ से कहा गया है, समझाया गया है कि अभी यहाँ पर दुनिया में 10 परसेंट जो लोग हैं प्रवासी वो हो एंट्री कर सकते हैं जिस कंट्री में जितने लोग हैं, जैसे कि 100 लोग किसी कंट्री में रहते हैं तो वहाँ पर सिर्फ 10 लोग ही एंट्री करेंगे, इस तरह से समझाया गया है। लेकिन सऊदी अरब के अंदर ये कहा गया है कि 30 परसेंट तक इसको कर दिया गया है और इसके साथ जो बेरोजगारी वृद्धि है वो यहाँ पर 50 परसेंट तक पहुँचने में यहाँ पर देखा गया है। मतलब ऐसा इसलिए है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग सऊदी अरब के अंदर हैं और बाकी कंट्री में काम करते हैं। दोस्तों अगली अपडेट lockdown को लेकर है। जैसा कि आपको पता है कि दुनिया में अभी एक नया कोरोना वायरस काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और ऐसा बताया जा रहा है कि यहाँ पर कुछ कंट्री में काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि अभी पोलैंड ने कल मतलब शनिवार को शाम सात बजे से दुकान और रेस्तरां बंद करने का फैसला किया है और जबकि सरकार ने घर में काम करने की सलाह दी है। तो यहाँ पर यूरोप में फिर कोरोना वायरस का जो प्रकोप है वो यहाँ पर देखने को मिला है और दोबारा lockdown भी लगाया जा रहा है। दोस्तों अगली अपडेट सऊदी के रियाद पुलिस की तरफ से कहा गया है कि रेजिडेंसी सिस्टम का उल्लंघन करने वाले छह यमनी नागरिक को अभी गिरफ्तार किया गया है, जो तेरह वाहन समेत एक मोटरसाइकिल की चोरी में शामिल थे। आगे क्षेत्र के पुलिस ने कहा कि वाहन का इस्तेमाल चाकू की नोक पर पैदल चलने वालों की लूट, अपराध इस तरह से यहाँ पर करते थे, लेकिन अभी इन लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है और दोषियों को गिरफ्तार करके आगे जो कानूनी कार्रवाई है उसके लिए और लोक अभियोजन के पास भेज दिया गया है। तो सऊदी अरब के अंदर अगर आप पैदल चलते हो कोई अनजान एरिया में तो आप अभी ऐसी गलती ना करें, क्योंकि कुछ एरिया में कुछ यमनी इसके साथ और भी राष्ट्रीयता के लोग हो सकते हैं, तो यहाँ पर आपको अभी सावधानी बरतना है। बाकी अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।